नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं jays the news. Shahrukh khan के बेटे aryan khan के केस में अब जो है Imtiaz khatri को लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है। जैसा कि आप सबको पता है कि ncb के द्वारा Imtiaz khatri को समन किया गया था, लेकिन फर्स्ट टाइम जो है Imtiaz khatri ncb के ऑफिस में नहीं पहुंचा और उसने अपना स्टेटमेंट दर्ज नहीं कराया था। लेकिन अब पिछले तीन दिन से लगातार Imtiaz khatri को से ncb की टीम पूछताछ कर रही है। लगातार तीन दिन Imtiaz khatri ncb ऑफिस पहुँचा और उसने अपना स्टेटमेंट दर्ज कराया, लेकिन उसके बावजूद भी जो अभी अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि ncb की टीम जो है वो Imtiaz khatri के दिए गए जवाबों से संतुष्ट नहीं है और हो सकता है कि जल्द ही Imtiaz khatri को गिरफ्तार कर लिया जाए, क्योंकि उसका भी कहीं ना कहीं क्रूज, क्रूज शिप ड्रग जो केस सामने आया था, क्रूज शिप ड्रग केस, उसमें उसका कहीं ना कहीं हाथ है। इसको लेकर जो अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि ncb की टीम जो है Imtiaz khatri के द्वारा दिए गए स्टेटमेंट से खुश नहीं है और मैक्सिमम चांसेस है कि उसको भी जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इस पर क्या आपका क्या ओपिनियन है, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।